Hello friends, welcome to Nerdy Learners. जो हमारी evs की सीरीज चल रही है उसका ये चैप्टर 4 है, शेल्टर, उसका Part-1 है। This video is brought to by Nerdy Learners. तो चलिए शुरू करते हैं हम। तो सबसे पहले हम पास्ट ईयर एग्जाम के एनालिसिस देख लेते हैं, कौन से साल में कौन कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, कैसे पूछे, पूछे गए हैं, ये सब देख लेते हैं हम। तो इस यहाँ पे देख लीजिए 2011 में एक क्वेश्चन पूछा गया है, उसी तरह से 12 में भी, 2012 में भी, फिर 2014 में भी वन क्वेश्चन पूछा गया है और 2016 में भी वन क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैक्सिमम एक ही, मैक्सिमम दो क्वेश्चन पूछे गए हैं 2015 में। बट इसका ये मतलब नहीं है कि हम लोग इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, क्योंकि एक एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक नंबर से कोई रह भी सकता है और एक नंबर से कोई पास भी हो सकता है। तो इसीलिए हम इसको भी फोकस में लेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि एक नंबर इजीली, क्योंकि ये चैप्टर इजी है और एक नंबर हम इजीली ले सकते हैं, एक से दो नंबर हम इजीली ले सकते हैं। तो आगे चलते हैं। तो आज जो पढ़ने वाले हैं हम वीडियोस में इस चैप्टर में वो ये सब होगा कि शेल्टर क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं, फिर एनिमल्स के शेल्टर, कुछ स्पेशल एनिमल है उनके शेल्टर, फिर ह्यूमन शेल्टर, फिर हाउसेस जो होते हैं अकॉर्डिंग टू रीजन, किस रीजन में कौन सा हाउस बनना होता है, ये सब बारे में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो चलिए शुरू करते हैं फिर। सो what is shelter, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही आता है कि जब हम एक चैप्टर के बारे में पढ़ रहे हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन आएगा शेल्टर होता क्या है। So shelter is one of the basic need for the life of life, not only for human but also for animals. तो जो शेल्टर होते हैं वो एक बेसिक नीड होती है ह्यूमन के लिए नहीं, बस ह्यूमन के लिए नहीं, एनिमल्स के लिए भी एक बेसिक नीड होती है। हम फूड और क्लोथ के अलावा और क्या सबसे बेसिक नीड होती है हमारे लिए? सबसे बेसिक नीड होती है शेल्टर। फूड और क्लोथ के बाद सबसे बेसिक नीड होती है शेल्टर, क्योंकि वही हमें क्या करता है, सर्वाइव के लिए हमें सर्वाइव कराता है शेल्टर ही। शेल्टर से ही हमारे अंदर सर्वाइव करने की फीलिंग आती है, ठीक है। तो it is a place that can protect us from bad weather, danger, keep us warm and safe and give us the encouragement to safety our other needs, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया कि जब एक, एक प्लेस होता है, ऐसा प्लेस जो हमें बैड वेदर से प्रोटेक्ट करे या फिर किसी डेंजर से प्रोटेक्ट करे, हम लोगों को गर्म रखे, ठंड में गर्म रखे, गर्मी में हमें ठंडा थोड़ा टेम्परेचर कम महसूस हो जिसमें वो सेफ रखे हमें, और वो हमें एनकरेज करे, सेफ्टी की ओर एनकरेज करता है। जब भी हम किसी शेल्टर में होते हैं तो हमें ये नहीं लगता है कि हम अनसेफ हैं, हमें एक सेफ्टी वाली फीलिंग आती है अपने अंदर से ही। एक साइकोलॉजिक वो होता है कि शेल्टर में हमें एक सेफ्टी वाली फीलिंग आती है, और जो शेल्टर होता है वही हमारे दूसरी नीड्स भी पूरा करता है।
अब दूसरा पॉइंट देख लेते हैं। A shelter is one of the key element of survival along with the food and water. जैसे मैंने बताया कि पानी और खाने के अलावा एक और जो सबसे सर्वाइविंग किट होती है या सर्वाइविंग की होती है वो शेल्टर होता है। खाने और फूड और वाटर से ही हम सर्वाइव कर पाते हैं, और जो उसके बाद जो सबसे बेसिक नीड होती है वो शेल्टर आता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं bird, animals, insects, humans and all other organism need shelter to survive. ठीक है, तो यहाँ पे बोला गया है कि जो बर्ड होती है या एनिमल्स हो, बर्ड हो, इंसेक्ट हो, ह्यूमन हो, basically all living things, all living thing, जितनी भी लिविंग थिंग्स होती है, जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनको एक शेल्टर चाहिए ही होता है सर्वाइविंग के लिए। ठीक है, shelter provide protection from weather and any other kind of danger. तो जो शेल्टर होता है वो हमें प्रोटेक्शन देता है वेदर से और दूसरे और किसी भी डेंजर से हमें प्रोटेक्शन देता है। All organism want to live independently where they can get enough food for survival and their children live safely. तो ये है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं वे सब इंडिपेंडेंटली रहना चाहते हैं, कोई भी डिपेंडेंट रहना नहीं चाहता है, और वे ऐसी जगह पे रहना पे चाहते हैं जहाँ पे उनको फूड की इनफ फूड हो कि जो वो सर्वाइव कर सके और उनके जो बच्चे हैं, उनकी जो अगली जनरेशन है वो सेफ फील कर सके। और जो शेल्टर है वो ये सब चीज़ हमें प्रदान करता है या हमें देता है। So shelter is a strong base for living a clean and healthy life. ठीक है, तो जो शेल्टर होता है वो एक स्ट्रॉन्ग बेस होता है, वो बेस होता है एक्चुअल में हमारी एक क्लीन और हेल्दी लाइफ को जीने के लिए। तो ये अभी शेल्टर की डेफिनेशन हो गई है, यहाँ पे शेल्टर के बारे में पता चल गया। अब आगे चलते हैं हम। Type of shelter on the basis of creation. तो अगला टॉपिक, अगला जो पॉइंट है वो है कि जो शेल्टर के कितने टाइप होते हैं उनके क्रिएशन के अकॉर्डिंग। तो वो देख लेते हैं। There are two type of shelters, एक तो होते हैं मैन मेड और एक होते हैं नेचुरल। तो अब देख लेते हैं मैन मेड कौन से होते हैं, नेचुरल कौन से होते हैं। जो मैन मेड होते हैं, man made shelter are those which are made by man for their physical needs. तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है, जो मैन मेड होते हैं वे मैन द्वारा बनाए जाते हैं, उन लोगों द्वारा बनाए जाते, खुद की जो फिजिकल नीड होती है उसको पूरा करने के लिए अपने शेल्टर बनाते हैं, उनको ही मैन मेड शेल्टर कहते हैं। अपनी फिजिकल नीड्स को पूरा करने के लिए जो शेल्टर्स बनाए जाते हैं इंसानों द्वारा, उनको ही हम क्या बोलते हैं, मैन मेड बोलते हैं। इसलिए हर एक इंसान की जो फिजिकल नीड होती है वो अलग अलग होती है, इसीलिए इंसानों के जितने भी घर होते हैं सब अलग अलग टाइप के घर होते हैं, क्योंकि वे उनके फिजिकल नीड के अकॉर्डिंग फिट बैठते हैं, इसलिए वे अलग अलग टाइप के घर होते हैं। तो नेचुरल, और अब बात कर लेते हैं नेचुरल शेल्टर्स की। Natural shelters is made by nature. तो वही है कि जो नेचुरल शेल्टर होते हैं वो नेचर द्वारा बनाए जाते हैं, उसमें कोई मैन मेड नहीं बनाता, उसको मैन मेड नहीं बनाता है, मैन नहीं बनाता है, इंसान नहीं बनाते हैं, बस नेचर बनाती है अपने आप, खुद बे खुद बना देती है।
These shelter are generally use by animals. तो ये शेल्टर होते हुए जनरली एनिमल द्वारा ही ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं, ना एक्सेप्ट ह्यूमन, मतलब ह्यूमन को छोड़ के बाकी जितने भी एनिमल होते हैं उनके द्वारा ही ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं। ह्यूमन के लिए तो ह्यूमन द्वारा तो बहुत ही कम यूज़ किए जाते हैं, तभी यूज़ किए जाते हैं जब मान के चलिए कभी कोई जंगल में फंस गया हो या कहीं पे ऐसी जगह फंस गया हो जहाँ पे नेचुरल जो शेल्टर्स है वही मिल पा रहे हैं, तो उस टाइम पे अपने सर्वाइविंग के लिए ह्यूमंस वो शेल्टर्स यूज़ करते हैं। तो बस इसमें इतना ही है। दो तरह के शेल्टर होते हैं, एक मैन मेड होता है, एक नेचुरल शेल्टर होता है। आगे चलते हैं अब हम अब बात कर लेते हैं type of shelter on the basis of it physical structure. जो उनके फिजिकल स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग कितने टाइप के होते हैं शेल्टर। अभी जो बात किया था वो हमने क्रिएशन के अकॉर्डिंग किया था, अब बात कर लेते हैं फिजिकल स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग। तो there are two type of shelters. जो पहला शेल्टर टाइप होता है वो परमानेंट शेल्टर होता है, जो सेकंड टाइप होता है वो टेम्परेरी शेल्टर होता है। जैसे परमानेंट शेल्टर नाम से ही पता चल रहा है जो परमानेंट होते हैं, तो उसके बारे में देख लेते हैं। It is a habitat for it is a habitat of human being and animals where they reside for a for a very long time, like houses, nest, cave, etcetera. These shelters cannot be easily moved from one place to another. तो क्या बोला गया है कि जो ह्यूमन बीइंग होते हैं या एनिमल होते हैं, जब वे एक ही जगह पे बहुत ही लंबे समय तक रहते हैं, बहुत लंबे समय तक रहते हैं, जहाँ पे उनकी पिछली जो जनरेशन है वे रह रही हो उसी घर में, उसको ही बोलते हैं हम परमानेंट हाउस। और या फिर जो एनिमल्स होते हैं उनके लिए नेस्ट होते हैं या केव होती है, जो उनकी पिछली जनरेशन भी उन्हीं में रह रही है, उनको परमानेंट शेल्टर बोलेंगे। These shelter can not be easily move, मतलब ये शेल्टर जल्दी से जल्दी हम मूव नहीं कर सकते, मतलब हम उनको छोड़ के जाते नहीं हैं ज़्यादातर, कोई ना कोई वहाँ पे रहता ही है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं टेम्परेरी शेल्टर्स की। These are the habitats where human and animal reside for a very short duration or for a specific reason or purpose, and they can be moved or shifted from one place to another. तो क्या बोला गया है कि ये ऐसे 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 प्लेस होते हैं जहाँ पे ह्यूमन या फिर एनिमल्स बहुत ही छोटे टाइम के लिए रहने जाते हैं या कुछ स्पेसिफिक रीज़न के लिए रहने जाते हैं कि या फिर कोई पर्पज़ हो तभी रहने जाते हैं। मतलब एक बार वो पर्पज़ या वो रीज़न ख़त्म हो गया तो फिर वे वहाँ से मूव कर लेते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं उस जगह से दूसरी जगह। एग्जाम्पल के लिए देख लीजिए, जब हम किसी होटल में जाते हैं तो किसी पर्पज़ के लिए जाते हैं कि अभी हमें दो दिन रुकना है, हमारा एग्ज़ाम है, दो दिन यहाँ पे रुकेंगे फिर चले जाएंगे, तो वो एक क्या हुआ, टेम्प्रेरी शेल्टर हो गया। या फिर हो गए शेल्टर्स होम हो गए, या माइग्रेंट बर्ड हो गई। जैसे जो माइग्रेंट बर्ड होती है, जैसा किसी दूसरे देश की बर्ड होती है, वहाँ पे उस टाइम पे गर्मी का मौसम होता है, लेकिन वो जो बर्ड है वो ठंडी में ही रहती है, तो फिर वो ऐसी जगह मूव कर जाती है जहाँ पे ठंड होती हो, तो जिससे क्या होता है कि वो बर्ड कुछ समय के लिए ही गई है वहाँ पे, जब वापस ठंड होगी वो फिर से अपने परमानेंट शेल्टर में आ जाएगी। तो ये सब होते हैं टेम्परेरी और परमानेंट शेल्टर में ये डिफरेंस होता है। तो ठीक है, एक थोड़ा सा यहाँ पे अभी हमने बात किया था जो शेल्टर हाउस, शेल्टर हाउस कौन से होते हैं उसकी एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं क्या होती है। Humans who do not have any proper resident living in the shelters home. Shelter homes are specially for those people who are homeless. तो जैसे आपने देखा होगा बहुत से लोग होते हैं कि जो जिनके पास घर नहीं होते हैं, जो सड़कों पे या फुटपाथ पे रहते हैं, तो ए, उन लोगों के लिए क्या करते हैं गवर्नमेंट कुछ शेल्टर होम्स बना देती है या कुछ कहीं कहीं पे बनते हैं शेल्टर होम, तो ताकि वे लोग वहाँ पे जाके रह सके, ताकि उन लोगों को वही बैड वेदर से इन सब चीज़ों से कोई डेंजर ना हो, इसलिए उन, उनको बोलते हैं हम शेल्टर होम्स। ठीक है, अब आगे चलते हैं। अब बात कर लेते हैं shelter of shelter for animal. अभी तो हमने शेल्टर्स की बात की कि वो किस तरह के होते हैं, कैसे होते हैं। अब बात कर लेते हैं शेल्टर्स फॉर एनिमल। तो different animal are found in earth which live in different type of shelters, they are given below. तो जो डिफरेंट एनिमल्स होते हैं, हमें पता ही है अर्थ पे भिन्न भिन्न प्रकार के एनिमल्स हैं, बहुत ही अलग अलग वेराइटीज एनिमल की। तो वे हर जब इतनी वेराइटी एनिमल की तो वे अलग अलग तरह के शेल्टर में ही रहेंगे। तो वे कुछ दिए हुए हैं नीचे जो अलग अलग लोग अलग अलग जो एनिमल्स होते हैं वे अलग अलग जगह पे रहते हैं। ठीक है, जो सबसे पहला है वो है एनिमल लिव्स ऑन लैंड और एंड फॉरेस्ट। तो जो एनिमल लैंड पे रहते हैं या फिर फॉरेस्ट में रहते हैं वे इस तरह से, जैसे काउ हो गया, बफेलो हो गया, डॉग हो गया, कैट हो गया, donkey, horse, lion, elephant, deer, rhinoceros, peacock. तो ये कौन से एनिमल्स हैं जो या तो जंगल में रहेंगे या फिर ज़मीन पे रहेंगे, मतलब ज़मीन पे रहेंगे ये एनिमल्स। अब बात कर लेते हैं those animals live on tree, जो एनिमल पेड़ पे रहते हैं, जैसे मंकी हो गया, बर्ड हो गया, स्लोथ हो गया, एप्स हो गए। तो ये किस तरह के एनिमल होते हैं, ये जो ये पेड़ पे रहते हैं। ठीक है, एनिमल मंकी ज़मीन पे भी रहता है, ज़मीन पे घूमता है फिरता है, लेकिन जब रहता है तो वो पेड़ पे रहता है। तो मंकी है वो ट्री वाले उस पे गिना जाएगा, ना कि लैंड पे गिना जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं animal live in the burrows. Burrows का क्या मतलब होता है, जो होल होते हैं या बिल होते हैं उनमें रहने को बोलते हैं हम। ठीक है, जैसे रैट हो गया बिल में रहता है, स्नेक भी बिल में, एंट हो गए, रैबिट्स हो गए, अर्थवॉर्म हो गए, स्कॉर्पियंस हो गए। तो ये क्या है, इंसेक्ट्स हैं जो बिल में रहते हैं। अब लास्ट टर्न की बात कर लेते हैं, animals live both on land and water. जो एनिमल लैंड पे भी रह सकते हैं और पानी में भी रह सकते हैं, वे हो गए जैसे स्नेक हो गया, फ्रॉग हो गया, क्रोकोडाइल हो गया। तो ये कुछ एनिमल्स हैं जो पानी में भी रह सकते हैं और साथ साथ लैंड पे भी रह सकते हैं। तो आगे चलते हैं अब हम अब बात कर लेते हैं कुछ स्पेशल एनिमल्स और उनके शेल्टर के बारे में, उसी पे डालूंगा। Thank you. मैं तो जो स्पेशल एनिमल होते हैं, यहाँ पे मैं स्पेशल एनिमल क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो स्पेशल एनिमल है, मतलब ये इसलिए बोल रहा हूँ कि कोई CTET में बहुत बार पूछे जा चुके हैं या एक दो बार पूछे जा चुके हैं कि ये एनिमल है ये किस शेल्टर में रहता है। तो वो देख लेते हैं हम। जो शिप होता है वो पेंस में रहते हैं, तो पेंस को क्या बोलते हैं हम, पेंस को बोलते हैं मेड।
मेड़ बोलते हैं पेंस को हिंदी में। हैन जो होती है वो कूप में रहती है, उसको कूप को बोलते हैं हम बाड़ा या बाड़े में, ब-, ब-, हैन जो है वो बाड़े में रहती है, ठीक है। लोयन होता है वो डेन में रहता है, डेन किसको बोलते हैं हम हिंदी में? मांद को बोलते हैं डेन, ठीक है। जो डॉग होते हैं वे कैनल्स में रहते हैं, इसको हिंदी में कुत्ता घर भी बोल देते हैं, हिंदी में इसको बोलेंगे कुत्ता घर, ठीक है। जो हॉर्स है वो स्टबल में रहता है, स्टबल को बोलते हैं अस्तबल, ठीक है। जो पिग्स है वो स्टे या पिग स्टे में रहते हैं, इसको पिग स्टे वही बोलते हैं, शुक्रशाला भी बोल देते हैं इसको हम हिंदी में, शुक्रशाला। तो शुक्रशाला या फिर गंदा स्थान जहाँ पे कीचड़ हो, ये ऐसे जगह हो वहाँ पे सुअर रहता है, ठीक है। और जो डोंकी है वो भी अस्तबल में रहता है, हिंदी में उसको अस्तबल बोलेंगे, ठीक है। अब गोट के बारे में बात करें, जो गोट है वो भी सिप की तरह ही मेड़े मेड़ में रहेगी, पेंस में ही रहती है वो भी, ठीक है। रैबिट है वो बूरो में रहता है, जैसे अभी बताया बिल में रहता है। क्रोकोडाइल है वो वाटर ऑन और ऑन लैंड, जो वाटर होता है जहाँ पे पानी होता है उसके पानी की या भूमि के पास वाले जल में रहता है वो, ठीक है। रैट होते हैं वो भी फिर होल में रहते हैं, रैट। स्नेक भी होल में रहते हैं, बिल होता है जो। जो एलिफेंट होते हैं वो फॉरेस्ट में रहते हैं। काउ जो होती है वो शेड्स में रहती है, और जो कैट है वो केज में। फिर बर्ड नेस्ट बनाती है अपना, जीब्रा फॉरेस्ट में रहता है और स्पाइडर वेब में रहती है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अब हम अब बात कर लेते हैं बर्ड्स और उनके शेल्टर के बारे में, ठीक है ना। अब बर्ड्स और उनके शेल्टर के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो जो एक इंडियन रॉबिन होता है, ये इंडियन रॉबिन होती है एक bird. So this bird make the nest on the top of the tree with grasses, soft wing, root, wool, wool hair and cotton wool and lay, lay egg between the stone, ठीक है। तो जो ये इंडियन रॉबिन होती है ये ऐसी बर्ड होती है जो अपना घोंसला या तो पेड़ के टॉप पे बनाएगी या फिर ऐसी जगह पे बनाएगी जहाँ पे पत्थर हो। अ, सड़क के किनारे पे जो पत्थर पड़े रहते हैं उनके बीच में अपना घोंसला बनाएगी, या फिर ऐसी जगह पे बनाएगी जहाँ पे पथरीली, पथरीली ज़मीन हो वहाँ पे अपना घोंसला बनाएगी। और ये अपना घोंसला किससे बनाती है? ग्रास से, घास से बनाती है, सॉफ्ट विंग से बनाती है, रूट होती है, वूल होती है या फिर बाल होते हैं उनसे बनाती है, कॉटन वूल से बनाती है, ठीक है। अब क्रो के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो क्रो होता है वो अपना घोंसला बनाता है ट्री के टॉप पे बनाता है अपना घोंसला, और उसके लिए क्या यूज़ करता है? वायर यूज़ करता है, वुड यूज़ करता है, ग्रास यूज़ करता है, ट्विंग्स यूज़ करता है, ठीक है। अब कोयल के बारे में देख लेते हैं। जो कोयल होती है वो अपना घोंसला नहीं बनाती है, वो क्या वो करती है कि वो क्रो के घोंसले में अपने अंडे दे देती है छुपके से, और क्रो, क्रो ही फिर उसके अंडों को सेता है या हैच करता है। क्रो को पता नहीं होता है कि वो उसके कोयल के अंडे से रहा है, वो अपने खुद के अंडे समझ के उनको सेता है, वो क्या बोलते हैं, हैच करता है, सेता है, ठीक है ना।
और उसके बाद क्रो ही उनको क्या बोलता है, पालता है, ठीक है। फिर बाद में वे जब बड़े हो जाते हैं तो वे उड़ के चले जाते हैं वहाँ से, ठीक है। स्पैरो एंड पिजन, और स्पैरो और पिजन कहाँ पे अपना घर बनाते हैं या नेस्ट बनाते हैं? जो स्पैरो और पिजन होते हैं यूजुअली वो अपना घर हमारे घरों में के अंदर में बनाते हैं, जैसे कबोर्ड के ऊपर बना देंगे या फिर वेंटिलेटर में बना देंगे या फिर हम दीवार में कुछ छः एक छः छोड़ देते हैं ना तो वहाँ पे बना लेंगे। तो स्पैरो और पिजन हमारे घरों में ही क्या बनाते हैं, घोंसला बनाते हैं। अब बात कर लेते हैं टेलर बर्ड की। जो टेलर बर्ड होती है वो अपनी शार्प बिक से या शार्प चोंच से क्या करती है कि ये जो पत्तियाँ होती हैं उनको स्टिच करती है और वहाँ से अपना घोंसला बनाती है और उसी में ही अपने अंडे देती है, ठीक है। तो टेलर बर्ड कैसे अपना घोंसला बनाती है, पत्तियों को सी के अपना घोंसला बनाती है, और वो सीती कैसे है, अपनी शार्प चोंच से, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बारपेट या कू, कूपर स्मिथ की। जो बारबेट होता है वो अपना घोंसला कहाँ पे बनाता है, ट्री के ट्रंक पे बनाता है, ट्री ट्रंक पे बनाता है। तो वो तब तक उस ट्री ट्रंक को या तने को खोदता रहेगा, टक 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 करके खोदता रहेगा जब तक उसके अंदर का सारा वो निकल ना जाए और वहाँ पे जगह ना बन जाए, फिर वो उसमें के अंदर घुस के वहाँ पे ही अंडे देता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं डव की। जो डव होती है वो dove make its nest among the thorn of cactus plant और मेहंदी प्लांट, मेहंदी हेड। तो जो डव होती है वो ऐसी जगह पे अपना घोंसला बनाती है जो कैक्टस प्लांट होते हैं, जैसे कांटे वाले प्लांट होते हैं, जिससे ताकि उसके घोंसले को भी एक सुरक्षा मिल, मिली रहे कांटों के वजह से, ठीक है। तो ऐसी जगह पे अपना डव है जो है वो ऐसी जगह पे घोंसला बनाती है जहाँ पे उसके एनवायरनमेंट के थ्रू कुछ प्रोटेक्शन उसको मिलती रहे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सनबर्ड की। It make its nest by hanging the nest on the branches of the tree, ठीक है। तो जो सनबर्ड होती है वो ऐसे ऐसे अपना घोंसला बनाती है कि उसका घोंसला जो है ट्री की ब्रांचेस से लटकता रहे, तो वो ऐसा घोंसला बनाती है। अब वीवर बर्ड के बारे में देख लेते हैं। जो वीवर बर्ड होती है, जो वीवर बर्ड होती है वो वो कैस क्या करती है कि उसमें जो मेल वीवर बर्ड होती है वो ही अपना इत, बहुत ही सुंदर घोंसला बनाता है ताकि जो फीमेल वीवर बर्ड होती है वो उससे अट्रैक्ट हो सके और उसके घोंसले में आके अंडे दे सके। तो वीवर बर्ड ऐसे अपना घोंसला और अंडे देती है। तो आप सभी को पता चल गया होगा। अब आगे चलते हैं। सो, इस वीडियो में बस इतना ही। अभी हमने एनिमल्स और एनिमल शेल्टर के बारे में बात किया है और शेल्टर की डेफिनेशन के बारे में बात किया है। अब अगली जो वीडियो आएगी उसमें हम ह्यूमन शेल्टर के बारे में पढ़ेंगे। So thank you for more video, subscribe, like, share. और ये हमारा फेसबुक पेज है, इसको आप लाइक कर दीजिए। इसका जो पीडीएफ होगा मैं।